मद्धप्रदेश के बैतूल में पिक्निक मनाने के लिए अपनी सहलियों के साथ युवती सेल्पी लेने के दौरान जर्ने में गर गई और पानी में डूबने के कारण उसकी मौत हुगई वागे पर पहुँची स्टी इर्फ कीटी ने एक घंटे के रसकी ऑपरेशन के बाद युवती कर शर्फ जर्ने से बाहर निकाला जिसके बाद पोलिस ने शर्फ को पूस्ट मौटम के लिए भेज दिया साथ ही घटना की जाच की जा रही है लबक साड़ी तीन बजए कंट्रोल रूम से सुचना प्रात वी थी कि एक बाया 20-22 साल की बच्ची जो है ये खेडी के आगे जो जन्ना है अन्मान नंदिर वे उपर वहां पर पैर सलिप होने के काराण से गिर गई यह चिचोली की रहने वाली लड़किया है ये पिपनिक मनाने के लिए आई की उस जगे पर जहरने में जो कुंड है तो सेल्फी लेते हुए पैर फिसलने के कारण उसमें से माधूरी आरे नाम की लड़किया चिचोली की रहने वाली है वो कुंड में चली गई थी किर हमने एंडायरप के टीम लगाई हुई थी तो फिर गोता यह साश की अस्पिताल में